तो हेलोने प्रश्का दोस्तों मेरा नाम है गौरव आप देखरें गौरव में हम यूटिप चैनल आज के इस वीडियो हमें मैं आपको बताने वाला हूँ कि MP40 अच्छा है या फिर M1014 अच्छा है आप लोग अज फिर फायर खेलते होंगे तो आप लोग जानते होंगे कि य को यूज़ करें तो इसी के बारे मैं आपको बताने वालोंोंकि कौन सा अच्छा है कि एक बेनिफिता है क्या लौस सब कुछ मैंआपको इस वीडियो में बताने वालों तो वीडियो पूरा देखना और वीडियो अच्छा लगए तो लाइक चैनल को भी सब्थैब कर कि आप तुरंत अपने आपने को डाउन कर सकते हो ठीक है और M1014 जो कि एक शॉट गन वह क्यों अच्छा है तो वह एक साथ 3-4 बुलेट्स निकलते हैं उससे 3 बुलेट्स निकलते हैं तो इसलिए वह जल्दी से आपके आपने को मार देगा तो इसमें से जो गन आपको अच्छा होगा तो इसमें से आपको चलाने का इक्सपीरियंस है उसी को चलाओ कि दोनों एक बाउगली मैं बोल सकता हूं बराबर ही है प्लेयर पे डिपेंड करता है वो कैसे खिलता है अब हम लोग बात करते हैं MP40 में स्पीड है यह थोड़ा सा पुलफक्त हो कि यह लोकस है थोड़ा सा खराबी जो है वो है कि यह थोड़ा सा क्या करता है कि अच्छा करने एक साथ तीन गुलेट से निकलते हैं तो यह इसका फाइदा है लेकिन एक लॉस मैं बताओ अगर M 1014 का थो आप थोडा सा भी दूरी केलिए यूज Ăए कमत एक्टम थोडा थ में धूर केपनोंόσ üçा को आप एक दूरे चाथ सद्व यूज kस Même मां आप सॉक्ति दूरोंति मीं एक डुर थोड़ा सा भी दूर है अगरा थोड़ा सा भी limit एक्टाइब यूज नहीं कर पाऊ गया, MP40 यूज कर सकते हो उतना दिर के लिए, बट MP40 वहाँ पर आपका चले गाईने, MP40 एक्टम सामने के लिए, तो आपको MP40, यह M1040 अगर शॉटकन आप यूज करना चाहते हो, तो आपको क्या करना होगा, अपने साथ ब्लू वाल लेगना होगा, ख घुले में घूपना मना कर दो, अपने मिंस, है मिंस घर में बैटके रहना होगा, तक कि आपका दूश्मन आए, काँ आपके पास जो है आपके विस एनिमी को आपको यह पुरा सामने आ गया एकदम सामने आ गया तो आप उसे नहीं मार पाऊगा एंपी होटी में एक वाल बात है कि वह 20-20 का डैमेज देता है अगर आप उसे किसी अपने एनिमी को हिट शॉट भी मारते हो तो 60-70 का डैमेज देता है यानि क देशनों वादिस एक हेट शॉट आपको मारता होगा उसके बाद आप 20-20 का डैमेस देशकते हो तो आपका डाउन ओगा बट अगर आप अपना शॉट गन य्ज़ करो तो शॉट गन यूज करते हुए क्या होगा कि आप उसे अपने विक बस एक हैट शॉट आप मारोगे आपका एनमी डाउन हो जाएगा तो यह फाइदा है M1040 का कि एक शॉट आप हेट पर मारो मज़ जाएगा आपका दुश्मन बट एक और बात है कि MP40 में आपको एमो ज्यादा उठाना पड़ेगा आपके पास बैंग लेवल वन का तो उतना इमो उठाने पाऊगे और आपका उसका बुलेट का जुरुत भी नहीं पड़ता उसमें लगता है और उतना ज्यादा बुलेट का जुरुत नहीं होगा जितना आपको MP40 में जुरुत होगा साथ ची जो है MP40 20-20 का डमें जुता है अटेश्मन आपको लगाने होगा मैगजिन लगाना होगा एक बार में 20 आप लगा सकते हैं लेवल 3 कर ठीक तो इतने सारे अटेश्मेंट्स आपको ढूनने पड़ेंगा जो कि आपको शॉट्गन में नहीं पड़ेगा लेकिन मैं बोलूं तो सबसे बड़ा जो पॉइंट है वह है इक्सपीरियंस का कि आपको कौन सा अच्छा से यूज़ करने फिर अच्छा से यूज़ करने आता है के यस को इस वह अगर मर जाएगा आपको उतना डरने का जरूतने की कि इसको यूज़ करे स realidadeर्षिक बट दोस्तों में एक और बात अपको बोलना चाहूंब कि हमने इंप कहा कि इसकर ब масс युज़ां याद ज़रों कि आपकू यूज जरूर करो पर क्लासिक मोड में भी आप दूसरा गंगा यूज जरूर करो जैसे मिंस आप एंपी-फ़ॉर्टी अच्छा चलाने जानते हैं तो रहन देन में MP 40 यूज पर प्लासिक मोड में आपको अगर M10 मिलता तो M10 से प्रैक्टिस जरूर करो क्यों मैं यह बोल रहा हूं कि आपको MP40 अच्छा है चलाने आता है लेकिन जरूरी नहीं है कि आपको MP40 मिल जाए सुरुवात में मिल जाए कभी कभी होता है कि हमें MP40 नहीं मिल रहा है तो आप क्या करोगे तो इसलिए आपको उसका भी प्रैक्टिस जरूर करना चाहिए ताकि आपको अगर कभी प्रॉब्लम होता आप MP40 भी यूज़ कर सकते हो अगर कोई गन नहीं मिल रही है तो आप यूज़ कर सकते हो ठीक है यह भी बात एक्स्पिजेंस दोनों का ले लो और जिसका अच्छा आपको बढ़ता है लगे वहीं यूज़ करो और यूज़ एक और बात मैं कहूं कि यह एम्टेन में जो है री लोड्ट में चेव लेट चाहिए और अजया है और मेग लगता है लोगे तो लोट तो जो मार लोगे तो ऊसका रीड लोट में लेने में बहुत टाइम लगता एक बुलेट मानने बाद फोड़ा time लेता है दूसरा मानने केकि लिए यापू कि छो चार बुलेट करेंगा तोा इक हम आप ड़ेता है। लगा देता है तो इसलिए आप अगर किसी से लड़ा हो तो आप देखते हैं कि आप के Nevisman के सामने रिलोड मत करो। चुपने का जगह बनाओ उसके पाद ही रिलोड करो MP40 अगर आपके पास दुष्मन के पास है तो आप जब तक M10 को रिलोड करोगे तब तक आपका जो दुष्मन है वो आपको मार के खाली कर देगा ठीक है तो इसलिए आपको ग्लू वाल्स अच्छे से रखना होगा और बह सकते हो कहीं भी कोई दूर में दिखा तो लॉंग रेंज एकन यूज कर लो और कोई थोड़ा मैज दिखाया तो उसे आप महाद लो जो है MP40 से आपको ग्लू यूज नहीं करने आता तो MP40 यूज करो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा तो अखर आपको ग्लू यूज करने सब्सक्राइब कीजिए और बेल अखर इनको दवा दीजिए ताकि आपको ऐसी वीडियो मिलते रहे तो फिलाल वीडियो में बसे नहीं जय हिंद बनने मात्रम